सस्टी काल जी सारायनू स्वागते तड़ा यम तड़का पंजाबी कुकिंग देवीचे आज बनावांगे आपा शोल ले पठूरे तुसे मेरे तरिक्केना शोल ले पठूरे बनाके देख्यो तानू बजार नू किते वधिया शोल ले पठूरे लगण गेवाले बहुत ही ज तब तो पहला मिलन तो आओ रेस्पी बनाना शुरू कर देयां ते शोले मसाला बनावन वास्ते में शोले ले याए थे 400 ग्राम ते इंदन में रती पाड़ी वीच प्यों दिता सिगा तो अपा एंदन नो एक वरी वाश कर लवांगे ते उन शोले में चंगी तरा साफ पा रख्या है एक गलास पाणी ते दे विच पावांगे एक चमच चाह पत्ती दा ते इननो बॉयल कर लवांगे चंगी तरा ते उन प्रेशर कूकर दे विच आपमा तो उत्ते होई शोले पाद वांगे ते चाह पत्ती वाड़ा पाणी जड़ा पाँ वाड़के रख्या ते शोले बालन वास आप नवांग पावांगे चंगे दा चोथा हिसा ते टक्कर लगा के आप इननो गैस दी उपर पांज विसल ओन तक पुकावांगे ते जिनना जरी शोले बॉयल हो रहे है आप एदर आटे दे तियारी कर लेने है एथे में वैद्धा ले आवां पांस पांज ग्राम यानि की एक छोटा चम्मच ए तुसी जरूर पायो ए देना जड़े प्ठूरे सटे जाली दर बन दे हन बजार वर गे बिल्कुल ते उन सारा कुछ चंगी दरा आटे विच मिक्स कर लवांगे तोड़ा पाटे नो इते नौर्मल पाणी दे नाल गुन लवा ते आटे नो बहुत ज़्यादा सकत जब बहुत ज़्यादा आपा टिलाने गुनना आटे न आपा नौर्मल है गुनना जिद्धा आपा रोटिया वास ते आटे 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 आट ते एक वर फिर आप आए दे उपर तेल लगावाँगे तो हलका जाए नो हथ नाडपा ऐस तरा डो बना के ते नो रख दवाँगे ते दा समेंट वास्ते आप ऐस तरा कवर कर दवाँगे एक बाउल दे नाड क्योंकि आप एद बें सूजी पाई है और थोड़ी जी फुल जाएगे इतना तो दास मेंट हो गया तो आप आप आए एक वर फिर तेल लगाआके गुन्द लवाँगे वदिया त्रिके नाड आठे नो जिन्ना ज्यादा सी गुन्नांगे साड़ा आठा ओन्नाई सौफ्ट हो जाएगा तो ओधे ना साड़े ठूरे बहुती वद्या मलायं तो बहुती वद्या बारू क्रिस्पी बढ़नेंगे थोड़े ते उपर हलका जे आपा तेल लगांके एन्विक बाउल दे विच रख दवांगे तो वी मिंट वास्ते आप पायनना नो एसे तरह प्यार एन दवांगे प्लेट दे दवांगे दे उपर गर्मी दा मौसम है वी मिंट बार एन दवांगे तो बाद विच असी फ्रिज विच रख दवांगे आठा तो शोले आनो पांज विसल आचुकिया हन तो आप टकन खोल के देख देया विसल वाना बहुत ही जूरी है चार तो पांज तांके साड़े शोले सोफ्ट बंड क्योंके बढ़ूरे आमाले शोले थोड़े सोफ्टी अच्छी लग दे हन देखो बहुत ही वद्या सोफ्ट चेड़े सड़े शोले त्यार हो गे हन तो आप तडके दी त्यारी कर देया ते कड़ाई विच पावांगे आप वद्डे चार तो पांच चमच देल दे तो आप पावांगे अद्धा चमच जीरा तो हलका जा पाई नो रोस्ट कर लवांगे तो एक पावांगे तेज पत्ता वद्या फ्लेवर लई यह बिल्कुल ऑप्शनल है तो एथे में ले आवा थोड़ा जा अद्रक थोड़ा जा लसन तो दो हर्या मिर्चानों में कूट ले आवा तो आप्पा तेल दिविच पादवांगे तो हुण आप्पा इन्नो गोल्डन ब्राउन होन तक फ्राई करांगे तो हुण चार मीडियम साइज दे प्याज लेया तो एन्दननों मैं इसतरा ग्रेट कर ले आवा यानि कूट ले आवा एन्नानू तो हुण आप्पा इन्ननो तड़के दिविच इसतरा पादवांगे तो एन्ननों आप्पा चंगी तरह इसतरा हिलावांगे तो गोल्डन ब्राउन होन तक आप इन्ननों फ्राई करना है तो हुण प्यास दा कलर भी गोल्डन ब्राउन हो गया है तिहोण आपाए दिविच मसाले पावाँगे सब तो पहला पावाँगे आपा नमक नमक आपाए थे टेस्ट रेकोडिंग पावाँगे फिर पावाँगे आपा कश्मीरी लाल मिर्च एक चमच दे क्रीम थोड़ा जेहा लाल मिर्च द्रा पावाँगे क्योंकि आपा पहला हरी मिर्च पाई है तन्या पॉर्डर पावाँगे आपा अद्दा चम्बच चना मसाला पावाँगे एक चम्बच दे करीब तिहुण आप पाएंदा नो दो मिनट मीडम फ्लेम दिऊपर फ्राई कर लवाँगे तिहुण इत्त में तीन टमाटर मिक्सी विच पीस लेया तो आप आएद विच पाद वाँगे तिहुण आप आएदों चंगी तरा नाल फ्राई कर लवाँगे तिहुण आप तड़के नो ओद तक फ्राई कर आँगे जदो तक की तड़का तेली शाट दिन्दा तिहुण टमाटर भी चंगी तरा ना फ्राई हो चुक्के हाँ दड़का बहुत ही वदे त्यार हो गया है तिहुण आप आएद विच पावाँगे उबले होई शोले एक कडशी तिह आप आएदों हलका जे मैश कर दवाँगे तिहुण आप आएदे विचे सारे शोले पाद वाँगे तिह मिक्स करांगे तिहुण आप आएदे विचे तेड़ ग्लास आप गरम पाणी पावाँगे तिह चंगी तरह ना मिक्स करांगे तिह एक चमच आप आप आएदे के सूरी मिथी पावाँगे तिह दो चमच पावाँगे आप आप अनार्दना पावडर एदे तुसे जरूर पाईओ असली टेस्ट रा शोले ना दे नाल ही होंदा है तो बहुत ही वदिया चटपटे शोले साथे त्यार होंदे हन तो ए मैं कार पीस्या सीगा तो एथे में ले आवा पंजा ग्राम गूड एवी तुसे जरूर पायो बहुत ही वदिया खट्टा मिठा टेस्ट आएगा तो अपा चंगी तरह ना मिक्स कर दावाँगे जीड़ा अणा आदना पा पाल्ग तो फिस्या हुए लाकिया अन्या ओ बहुत ज्यादा वदिया नहीं होंदा इस करके अना आदना हमेश्या वदिया क्वाल्टी दा खिरद्धों तक लेके खुद पीस्यों त फेर ही वदिया अना आदना पौडर त्यार हूंदा है ते अद्धा चमच गर्मसाला पाउडर पावाँगे ते मिक्स कराँगे ते होण आपा शोलियानों दास मिनट तककन दे के पकावाँगे मीडम ख्लेम दे उपड़ ते होण दास मिनट हो गे हन तो होण आपा चेक कर दे आँ तेखो शोलियान दा कलर बहुती वधिया आया है तो होण आपा इंदोने एकवारी इस तरह हिला के देख देया बहुती वधिया सादे शोलियान दा कलर आया है ते सबजी बहुती वधिया लग रही है तो हुण आपा एदे विच पावाँगे कट्याव हया ब्रीक हरा तनिया तो हुण चंगी तरह ना मिक्स करांगे तो साथी शोले बनके बिल्कुल त्यार हम तुसी देख साख देऊं बहुती वद्या साथ डे शोले मसाला बनया है तो तुसी अग्गे तो ज़दो भी शोले मसाला बनाओ तो एस तरीके ना बनाओ तो अनू बहुती ज़़ा पसंद आएगा तो तुसी बार-बार एसे तरह ही बनाओगे तो चलोड़ा पपठू रहें ती त्यारी कर देयां तो एदर ती मिनिट हो गया साथा डो बिलकुल वद्या तरीके ना फूल चुक्या है तो मैंनो थोड़ी दिर वास्ते फ्रिजविच रख दितता सीगा तो अपपा इनो तेल लगा के थोड़ा जया एक वर फेर इस तरह गुन लवांगे सॉफ्ट कर लवांगे एक वार पहला पंदरा मिनिट आटा बाहरी प्यार या सी उस तो बाद पंदरा मिनिट मैंनो फ्रिजविच रख दितता सीगा क्योंकि गर्मी दा मौसम है इस करके तो अपपा शोटी शोटी बॉल बना लवांगे पेड़े तुसी अपने हिसाब ना कर सक्दियो कि तुसी पठूरे वड्डे बनोने हन जाशोटी बनोने हन तो पेड़े में कर ले या तोफोँण आप आप पठूरे नू बेल ले ने या तो तेल लांके आप उन्दनन बिल लांगे हलके हाथ ना पा तेल लगा के नो बेल लांगे बहुत ज्यादा पा जोर नहीं लगा ना हलका जा मैं बेल लड़नों में तेल लगा लिया सिगा तिप ठूरे बहुत ज्यादा मोटे हैं बहुत जारा पतले नहीं करने नॉर्मल अपा रोटी वर गही बेलना है नो ते प्ठूरा में थे बेल के त्यार कर लिया है ते अधर तेल भी साड़ा चंगी तरह गर्म हो गया है तो अपा एक वारी एनू चेक कर लेने है शोटा जहां आटे दा पीशा पा सिट्ट्या है तो अपा देखते है ते बहुत ये वदिया फूल के है आटा उपर आगया तुसी देख सक दियो ते अपा एनू बार कड लवांगे ते अधर तेल बिलकुल त्यार है तो अपा एक देविच्चे पठूरे फ्राई कर लवांगे तेल जड़ा है बहुत ही ज़ादा गर्म होना चाहिए बिलकुल हाई फ्लेम दे उपर तेल थंड़ा बिलकुल होना चाहिए ते होडा पा एस तरह नू हलका हलका प्रेस करके ते अधे उपर तेल पावांगे तेल पहुनते नाल ही जड़ा सड़ा पठूरा वदिया फुल जानदा है इस तरह तुसे देख सकते ओ कि पठूरा किन्ना वदिया फुल लिया है तो बहुती वदिया बलून वणों हे फुल गया है तो हूडा पाय दी साइड चेंज करदादावांगे ते बहुत ही वदिया एद्रों में कलर आया है गोल्डन तो आप एनो हलका जहाँ गोल्डन होन तक फाइकर लवांगे टेल हमेशा ही गर्म ही रखो पठूर्यादा जे कर तेल ठंडा होएगा तो पठूर्यादे अंदर बहुत ही ज़ादा तेल हो जाएगा इस करके तेल बहुत ही ज़ादा गर्म होना चाहिदा है तो आप पठूर्यादा कलर बहुत ही वदिया लाइट गोल्डन हो गया है तो आप एन दोनो बहर कड लवांगे प्लेट दिवीच तो आप सारे पठूरे एसे तरह नाले बेल बेल की एक एका पैदे विच पॉंदे जावांगे तो इस तरह थोड़ा जायनो दबावांगे तो उपपर एने तेल पांदे रवांगे हलका हलका इस तरह तेल पॉंदे नाले पठूरे फुल दे हन तुसी एक एक पठूरा ही कड़ाई विच पाके इस तरह बनायो अगर ता डिवर्ट डिकड़ाई है तुसी ज़्यादा पासकते हो देखो साथे पठूरे बिल्कुल ते आरहन बनके बहुत ही वधिया पठूरे बने हो ते शोले भी बहुत ही ज़रा टेस्टी बने हो तुर्ण आपा एक पठूरा ता नो इस तरह तोड़के दुखान ने हो तुसी देख सकते हो कि ना जाली दार वधिया पठूरा बने है अंद्रों सॉफ्ट है तो बारों बिल्कुल ही कुरकुए बहुत अच्छे पठूरे बने हैं तुसी मेरे तरिके ना शोले पठूरे जू ट्राई करना तो फिर मैंनघ कॉमेर्स वे ज़स्टना किता ते शोले पठूरे की तरह बने जे हाले तक तुसे मेरे चैनल नो सब्सक्राइब नहीं किता तो प्लीज मेरे चैनल यम तड़का पंजाबी कुकिंग नो जो सब्सक्राइब पिरो तो फिर मिल देख नवी रस्पी देनार वह तक लिसा स्ट्रीकाल